नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, काफ़ी शिक्षक बनने वाले साथियों का हम, हम हमसे यही कमेंट रहा कि आप जो है एक बार syllabus बता दीजिए। तो अगर आप लोगों को नहीं पता है कि आप जब डीएलएड करेंगे तो फर्स्ट सेमेस्टर का syllabus क्या होगा, क्योंकि आप अभी डीएलएड करने जा रहे हैं तो फर्स्ट सेमेस्टर का syllabus मायने रखता है। तो फर्स्ट सेमेस्टर का syllabus अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका मैंने लिंक दिया है, आप वहां से फर्स्ट सेमेस्टर का syllabus आपको देख लेना है और किस तरीके से पढ़ाई करनी है उसका तजुर्बा मैंने वहां पे बताया है। और पूरा वीडियो को देखिएगा, बहुत कुछ आपको मोटिवेशन मिलेगा और कुछ अलग करने का जो विचार आप बना रहे हैं टीचर बनने का वो आप कर जाएंगे, ठीक है। वो वीडियो इसी इसी तरीके से बनाया ही गया है। आज बेसिकली इस वीडियो में हम जो है कुछ लोग बीएड वालों का कुछ हमसे जो है नाराज़गी थी, वो लोग बता रहे थे भैया आप डीएलएड पे ही वीडियो बना रहे हैं, उनके सेमेस्टर को दिखा रहे हैं। तो मैंने बीएड वालों को भी बताया कुछ दिन आप गम करिए, ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच दिन, कभी ग्यारह अक्टूबर से डीएलएड की क्लासेज शुरू हैं, तो डीएलएड ग्यारह अक्टूबर के बाद डीएलएड के बच्चे जो है एडमिशन ले लेंगे, वो फ्री हो जाएंगे। उसके बाद जो आपका syllabus है बीएड वाला syllabus, उसके बारे में हम चर्चा कर देंगे कि बीएड में किस तरीके से और कैसे पढ़ाई करती रहनी है। बेसिकली ये जो वीडियो है, जो हमारा आ, मतलब कि एक उद्देश्य है, उद्देश्य के साथ वीडियो तो डेली आपके पास जाते रहेंगे, लेकिन कुछ लोगों का उद्देश्य यही रहता है कि हमें केवल और केवल वीडियो देखना है और मतलब कि अगर आपका शिक्षक बनने का पूरा उद्देश्य है, ध्यान से सुनिएगा, तो अगर आपको शिक्षक बनने का पूरा उद्देश्य है, चाहे कोई भी वीडियो जाए, डेली आपको नौ बजे से साढ़े नौ बजे के बीच एक हमारा एक वीडियो जाता है। उस वीडियो को अगर अपने माँ बाप के सपने को आपको साकार करना है और चाहते हैं कि आप अपने ख़ानदान में जो गरीबी आपके बीच चल रही है उस गरीबी को अगर आपको दूर करना है तो हमारा एक ही वीडियो जाता है। यह वीडियो आपको ज़रूर कुछ ना कुछ डेली नियमित रूप से कुछ नया सिखा के जाएगा, कुछ जोश भर के जाएगा, कुछ कर गुजरने के लिए जो आपके अंदर साहस है उसे बढ़ा करके जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को जरूर देखा करिए और नियमित तौर पे मैं वीडियो देने का प्रयास करता रहूँगा। हो सकता है कभी हमारे सामने कुछ क्रिटिकल कंडीशन आ जाए तो वीडियो ना जा पाए, लेकिन मैं प्रयास ज़रूर करूँगा कि डेली वीडियो जाए। चलिए, प्रथम सेमेस्टर के आप रिजल्ट को प्रथम सेमेस्टर के आप देख लीजिएगा किस तरीके से syllabus है। द्वितीय सेमेस्टर का syllabus मैं बता रहा हूं। और यहाँ पे देखिएगा, जब आप प्रथम सेमेस्टर के syllabus को देखेंगे तो उसे कोरिलेट करिएगा। उसमें पहले उसमें मैंने बताया था कि मनोविज्ञान, क्योंकि कुछ लोग कहते थे कि बीटीसी करने के बाद मुझे टीईटी के लिए अलग से पढ़ना पड़ेगा, तो मैंने बताया बीएड करने के बाद आपको टीईटी के लिए पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि बीएड और टीईटी का पूरा मैटर अलग होता है। बीएड और टीईटी का पूरा मैटर अलग होता है। बीएड करने वाला छात्र अगर डेली क्लासेज लेते हैं तो वो जो है टीईटी से अपना किसी भी तरीके का कोरिलेटर कोरिलेशन नहीं बना पाएंगे, संबंध नहीं बना पाएंगे।
बीएड के सब्जेक्ट के और टीईटी के सब्जेक्ट में बहुत बड़ा अंतर रहता है, लेकिन बीटीसी का जो सब्जेक्ट होता है वो टीईटी के सब्जेक्ट से पूरा पूरा मेल खाता है, क्योंकि जो टीईटी है प्राथमिक स्तर की शिक्षा शिक्षक भर्ती है वो बीटीसी के लिए ही बनाई गई थी, लेकिन वर्तमान में बीएड को वरीयता दे दी गई है तो बीएड वाले भी आ रहे हैं, तो बीएड को पढ़ना पड़ेगा टीईटी के लिए। लेकिन बीटीसी का बच्चा जो कर रहा है वो अगर क्लासेज लेगा और लगातार सेमेस्टर की परीक्षाएं ही केवल मन से दे करके पढ़ाई करेगा तो टीईटी में उसका जो है सत्तर परसेंट syllabus उसका कवर हो जाएगा यहीं से। तो पहला उसमें कोरिलेट करिएगा, मैंने बताया था टीईटी में पहला जो सब्जेक्ट होता है वो बाल मनोविज्ञान होता है, जिसे हम पेडोगॉजी कहते हैं, बाल मनोविज्ञान, चाइल्ड डेवलपमेंट है, बाल विकास, ठीक है। तो यही क्वेश्चन आते हैं, यहाँ से क्वेश्चन तीस नंबर के आते हैं। तो यहाँ पे जो पहला टॉपिक मैंने लिखा है सेकंड सेमेस्टर में वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा, ये आपको पचास अंक को देखने को मिलेगा। वर्तमान भारतीय समाज में प्रारंभिक शिक्षा, क्योंकि आप जो टीचर बन रहे हैं बेसिकली आप बेसिक शिक्षा के लिए बन रहे हैं टीचर, तो आपको बताया जाएगा कि वर्तमान के भारतीय समाज में प्रारंभिक शिक्षा किस स्तर से शुरू होती है। आपको यह भी बताया जाएगा कि इस, जो विद्यालय होते हैं, जो प्राथमिक स्कूल बनाए जाते हैं, जो देखिए आप प्राइमरी स्कूल में सरकारी गवर्नमेंट गवर्नमेंट टीचर बनेंगे, लेकिन आपको प्राइवेट स्कूल के बारे में भी बताया जाएगा कि आप प्राइवेट स्कूल किस तरीके से वर्तमान में प्राइमरी शिक्षा को मजबूत बनाएंगे, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। मैंने देखा है कि बीटीसी के एक किताब में वहाँ पे मैं इसे पढ़, जब पढ़ा तो उसमें लिखा गया था कि वर्तमान भारतीय समाज में प्रारंभिक शिक्षा के विषय में बताऊं तो उसमें उसमें था कि एक विद्यालय की मान्यता, आप प्राइमरी विद्यालय की मान्यता कैसे ले सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन भी पूछा गया था, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन भी आया था कि आप किस तरीके से मान्यता ले सकते हैं। तो उसमें बताया गया था कम से कम दो छतदार कमरे होने चाहिए, उसमें जो है चार चार जो है टाइल्स वाले कमरे होने चाहिए, एक ऑफिस होना चाहिए, एक नल नल होना चाहिए, उचित उचित जो है व्यवस्था होनी चाहिए बच्चों के लिए। तो ऐसी तरीके की बातें होती हैं। वो चीज़ें वर्तमान भारतीय समाज में प्रारंभिक शिक्षा किस तरीके से प्रचलित है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। और ये जो क्वेश्चन आपका टीईटी में देखने को मिलेगा, ये मनोविज्ञान का ही पोर्शन में दिखाई देगा आपको, मनोविज्ञान का ही पोर्शन है ये दोनों, ठीक है, ये दोनों प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास, ये भी ये भी जो है बाल मनोविज्ञान का ही syllabus है, पचास अंक आपको सेमेस्टर में देखने को मिलेगा। प्रारंभिक शिक्षा में प्रारंभिक शिक्षा में जिन्होंने नवीन प्रयास किया, इसमें क्या आपको जैसे जो थार्नडाइक का नियम है, जो अल्बर्ट बंडूरा का सिद्धांत है, जितने भी आपको मनोवैज्ञानिक सिद्धांत आपको देखने को मिलेंगे, जो आप टीईटी में स्पेशल बड़े बड़े कोचिंग, बड़े बड़े नामी गामी कोचिंगों में पैसा फेंक करके पढ़ाई करेंगे, अगर यहाँ पर आप मेहनत कर देते हैं प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास, तो इसमें ही आपको सभी कुछ देखने को मिल जाएगा। समझ में आया? जो बच्चे बीएड करते हैं और जब टीईटी की तैयारी करने लगते हैं, बाल मनोविज्ञान वो मांगते हैं बीटीसी का किताब हमें दे दीजिए, क्योंकि जो प्रारंभिक शिक्षा, जो बेसिक प्राइमरी लेवल या जूनियर लेवल की जो भी टीईटी की परीक्षाएँ होती है, वो बीटीसी के आधार पर ही होती हैं, वो बीएड के आधार पर नहीं होती हैं। तो लोग बीटीसी से किताब मांगते हैं कि वहाँ से ही क्वेश्चन उठाया जाता है। समझ में आया? अब कुछ लोग कहेंगे बीएड करने से तब क्या फायदा, बीएड करने से आपके दोनों हाथ में लड्डू है, थोड़ा सा मेहनत तो करना ही पड़ेगा भाई। समझ में आया? चलिए उसके बाद जो विज्ञान है मित्रों, ये विज्ञान 25 नंबर का। अब कुछ लोग पूछेंगे भैया विज्ञानवा कहाँ आएगा, विज्ञान तो टीईटी में आता ही नहीं है। तो भाई विज्ञान टीईटी में नहीं आता है, लेकिन सुपर टीईटी में विज्ञान आता है। तो यहाँ पे विज्ञान जो आएगा 25 नंबर का। एक जो विज्ञान रहेगा बहुत ही बेसिक विज्ञान रहेगा। आपसे पूछा जाएगा बल का मात्रक क्या होता है, आपसे पूछा जाएगा दाब का मात्रक क्या होता है, इसी तरीके के विज्ञान आएंगे। और विज्ञान में पेडागॉजी भी सम्मिलित होगी। पेडागॉजी का मतलब क्या है, आप विज्ञान विषय, क्योंकि आप प्रारंभिक शिक्षा के शिक्षा बेसिक में आप प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं, प्राइमरी टीचर के लिए आप एक कोर्स कर रहे हैं, तो आपको विज्ञान किस तरीके से आप बच्चों को पढ़ाएंगे वह भी आपको सिखाया जाएगा। किस तरीके से ये विज्ञान आपको पढ़ने के लिए नहीं है, जो 25 नंबर का आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ये विज्ञान आपको पढ़ने के लिए नहीं है। आपसे दाब का मात्रक, बल का मात्रक तो हो सकता है एक आध क्वेश्चन पूछ लिया जाए, लेकिन आपके लिए ये पढ़ने के पढ़ने वाला विषय नहीं है। ये आपको ट्रेनिंग देगा कि विज्ञान आपको कैसे पढ़ाना है। जब आप बड़े स्तर के टीचर होते हैं, जैसे जो बीएड करेंगे वो कक्षा नौवीं दसवीं में टीचर होंगे टीजीटी के विज्ञान से, तो उन्हें जो है बताने की आवश्यकता नहीं होगी कि बच्चे किस तरीके से एडॉप्ट करेंगे। बच्चे तो वहाँ पे नॉर्मली जो है एडॉप्ट करने योग्य हो जाते हैं, लेकिन प्राइमरी का बच्चा विज्ञान किस तरीके से सीखेगा, एक बहुत बड़ी समस्या जो है शिक्षक के सामने होती है। तो सेमेस्टर की परीक्षाओं में आपको यही सिखाया जाता है, जो भी विषय आपको दिया जाएगा उस विषय को बच्चे के मन मस्तिष्क में हम किस तरीके से उतारेंगे। मेन कारण यही होता है कि यहाँ पे आपको पेडागॉजी, मनोविज्ञान से ही संबंध इसका बनाइएगा, मनोविज्ञान से ही संबंध बनाइएगा विज्ञान का भी, क्योंकि यहाँ पे आपको सिखाया जाएगा विज्ञान विषय को किस तरीके से रोचक बना करके बच्चों को अंदर प्रवेशित करना है। आगे गणित सब्जेक्ट आता है, गणित तो पहले फर्स्ट, मतलब कि गणित तो प्रथम सेमेस्टर में भी है, सेकंड सेमेस्टर में भी गणित है, तो गणित यहाँ भी पढ़ने को मिलेगा। गणित जो है टीईटी में 30 नंबर का आता है। कितने नंबर का आता है? 30 नंबर का। तो गणित जब आप चारों सेमेस्टर में पढ़ते रहेंगे तो गणित आपके लिए आसान हो जाएगी, ठीक है। 30 नंबर में से जब आप मेहनत करते रहेंगे 30 नंबर में से 30 नंबर आप कर ले जाएंगे। टीईटी की बात कर रहे हैं, यहाँ तो 25 में से आप कुछ भी कर लेते हैं, 12 नंबर आपको पास, पास मार्किंग के लिए चाहिए। लेकिन जो पढ़ाई करने वाले बच्चे हैं 25 में 25 में 20 करते हैं, 18 करते हैं, 17 करते हैं, ठीक, पढ़ने वाले होते हैं। सामान्य अध्ययन की बात की जाए मित्रों, सामान्य अध्ययन 50 नंबर का है। सामान्य अध्ययन में क्या होता है, वही सामान्य अध्ययन जो कक्षा नौवीं दसवीं में आपने कभी पढ़ा होगा, वही सामान्य अध्ययन आपको देखने को मिलेगा। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको केवल और केवल इतिहास ही पढ़ाया जाएगा, इसमें इसमें जो है इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, अन्य तमाम सब्जेक्ट हो सकते हैं। तो सामान्य अध्ययन का मतलब होता है जनरल नॉलेज। जनरल का मतलब होता है सामान्य जानकारियां जो आपके लिए एक शिक्षक होने के नाते जानना आवश्यक है। अगर आप एक शिक्षक बन रहे हैं तो आपसे अपेक्षा की जाती है कि आप भारत देश की राजधानी जानते होंगे और यहाँ तक भी जानते होंगे कि भारत देश की राजधानी दिल्ली के पहले कौन थी, अगर आप एक शिक्षक बनने जा रहे हैं तो। और इस, इसी उप, इसी अपेक्षाओं के कारण सामान्य अध्ययन का जो सब्जेक्ट है वो आपके जो है syllabus में रखा गया है। आप प्राइमरी के शिक्षक बनने जा रहे हैं तो 1911 में जो है लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा एक घोषणा होती है कि हम जो है कोलकाता से राजधानी दिल्ली परिवर्तित करते हैं 1912 में फाइनली दिल्ली राजधानी हो जाती है। तो प्राइमरी का बच्चा ये नहीं जानेगा, मतलब प्राइमरी के बच्चों को नहीं पढ़ाना है बेटा 1911 में दिल्ली राजधानी बनी, केवल उसे इतना पढ़ाना है कि दिल्ली हमारे देश की वर्तमान में राजधानी है। लेकिन आप एक शिक्षक होने के नाते आपको जरूरी है यह जानना, आपको यह जरूरी है जानना, क्योंकि आप प्राइमरी से प्रमोट करके कहाँ जाएंगे, जूनियर में जाएंगे, और जूनियर में ये चीज़ें आपको बच्चों को पढ़ानी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये जो मतलब कि मैटर है आपको जो है जूनियर में प्रमोशन के लिए है, तो सामान्य अध्ययन भी आपको पढ़ना पड़ेगा, समझ में आया। उसके बाद हिंदी की बात की जाए तो हिंदी भी 25 नंबर का आएगा। अब इसमें जो है हिंदी के लिए जो सब्जेक्ट होते हैं, हिंदी में ग्रामर का भी सब्जेक्ट होता है, कई सारे कई तरीके के सब्जेक्ट होते हैं। तो हर एक विषय में कुछ ना कुछ पेडागॉजी मनोविज्ञान संबंधित आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। हमेशा मैं मनोविज्ञान का नाम इस वजह से लेता हूं क्योंकि यह जो मनोविज्ञान होगा ना, ये जो मनोविज्ञान होगा ये आपको जो है बच्चों को किस तरीके से ट्रीट करना है, पढ़ाते समय बच्चों से किस तरीके से ट्रीट करना है, वो सिखाएगा आपको। मनोविज्ञान का ये मतलब नहीं है कि आप जो 30 नंबर वाला मनोविज्ञान है वही केवल 30 नंबर वाला मनोविज्ञान आपको पढ़ना है। मनोविज्ञान आपको हर एक सब्जेक्ट में पढ़ना है। क्यों? क्योंकि आप जो है हर एक सब्जेक्ट को किस तरीके से बच्चे के दिल में उतारेंगे, ये चीज़ें यहाँ पे सीखनी है। तो जो हिंदी आएगी, हिंदी में कुछ तो ग्रामर आएगा, लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जो आपको, मैंने कल एक क्वेश्चन भी दिखाया था कि उपचारात्मक शिक्षण में हिंदी भाषा किस तरीके से पढ़ाई जाती है। तो अगर आपने वो वीडियो देखा है तो आप समझ गए होंगे कि हिंदी में भी पेडोगॉजी आती है। आपसे यही नहीं पूछा जाएगा कि इसका तत्सम बताइए, इसका तद्भव बताइए, इसका विलोम बताइए, पेडोगॉजी भी इसमें भी है, 25 नंबर का आएगा। उसके बाद ये दो जो है आपके प्रैक्टिकली सब्जेक्ट हैं, समाजो समाजा समाजोत्पादक कार्य, सोशल वर्क, ठीक है, ये 50 नंबर का है, नो एग्जाम इसका, फाइल वाइल बनानी पड़ेगी। उसके बाद शारीरिक स्वास्थ्य शिक्षा, जब आप कक्षा नौवीं दसवीं या ग्यारहवीं बारहवीं में रहे होंगे तो एक शारीरिक शिक्षा वाला पेपर होता था, वो पहले पेपर पेपर तो नहीं होता था, 50 नंबर सौ, सौ नंबर का होता था, उसमें ग्रेड डाला जाता था। आपके जो शारीरिक शिक्षा वाले टीचर होते थे, जो कभी C P Ed B P Ed करके आए होंगे, मैनेजमेंट कोटा से आपके हाई स्कूल में हो गए होंगे कभी बाबा आदम के ज़माने पर, वो आपको जो है 100 नंबर में से 98 नंबर दे देते थे। वही यहाँ पर भी होता है, ठीक है। 50 नंबर का शारीरिक शिक्षा का परीक्षा होगा, जो पीटी मास्टर होते हैं, जो समाज, अब, अब आप पीटी मास्टर नहीं होंगे, आप आप नहीं होंगे पीटी मास्टर, इस बात को ध्यान, अभी कुछ लोग पूछेंगे हम हम भी हो सकते हैं, नहीं आप नहीं हो सकते हैं। ये 50 नंबर आपको जो है शारीरिक शिक्षा भी, क्योंकि आप शिक्षक बनने जा रहे हैं तो आप बच्चों को किस तरीके से बताएंगे कि बेटा शारीरिक स्वस्थता कैसे बनाए रखनी है, तो बताया जाएगा आपको। बच्चों को इस तरीके से आपको ट्रीट कराना है। ये बेसिकली मैं बता दूं, आपको यहाँ पे पढ़ाया नहीं जाता है, आपको यहाँ पे प्रशिक्षण दिया जाता है। आप, आप आपके नाम के सामने, आपके नाम के सामने अभ्यर्थी नहीं लिखा रहेगा, आपके नाम के सामने प्रशिक्षु लिखा जाएगा। क्या? प्रशिक्षु लिखा जाएगा। प्रशिक्षु का मतलब यह है ट्रेनर।
ट्रेनिंग करने वाला, ठीक है, ट्रेनिंग करने वाला, ट्रेनर तो जो ट्रेनिंग देता है उसे कहा जाता है, प्रशिक्षु का मतलब ट्रेनिंग करने वाला। आप प्रशिक्षण करने जा रहे हैं, इस वजह से आपको प्रशिक्षु कहा जा रहा है। आप पढ़ने नहीं जा रहे हैं, माना जाएगा कि आप पढ़ाई कर चुके हैं, अब आप पढ़ाने के लिए ट्रेनिंग कर रहे हैं, आधा मास्टर बन गए हैं। तो यही है कि बच्चों को किस तरीके से आप सिखाएंगे कि समाज, समाज में किस तरीके से ट्रीट करना है, उठना बैठना है, जेस्चर आप सिखाएंगे कि जिस किस तरीके के समाज में आपको बोलना चलना है, किस तरीके से सामाजिकता आपको बनाए रखनी है, किस तरीके से अपने भविष्य को लेकर के मजबूत बनना है, क्योंकि आप ही हैं जो भविष्य का प्रधानमंत्री उत्पन्न करेंगे। और यहाँ पे जो है सौ नंबर का टीचिंग लगेगा। आप सभी लोग जानते हैं कि हर एक सेमेस्टर के जो है लास्ट ईयर में, हर एक सेमेस्टर के लास्ट मंथ में, मतलब पाँच महीना आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा आपके विद्यालय में, और एक महीना आपकी टीचिंग लगती है, तो सौ नंबर का टीचिंग भी होता है, ठीक है। सौ नंबर का टीचिंग होता है, सौ नंबर मतलब सौ नंबर का एक्सटर्नल होगा, एक्सटर्नल का मतलब बाहरी होगा, सौ नंबर का इंटरनल मतलब अंदर का होगा। एक्सटर्नल का मतलब बाहरी, मतलब बाहर टीचिंग लगेगी किसी प्राइमरी विद्यालय में। अब कुछ लोग कहेंगे हम डाइट आगरा में है तो कहा हम अपने गाँव सुल्तानपुर में, कुछ लोगों का हमारे यहाँ सुल्तानपुर के बच्चे हैं उनका आगरा चला गया है, आगरा डाइट मिल गया, और कुछ और वो लोग करना भी चाहते हैं तो आगरा जाएंगे जब करने के लिए, अब उनकी जो टीचिंग लगी सुल्तानपुर में नहीं लगेगी, आप जहाँ से हैं वहीं पे आपकी टीचिंग इर्द गिर्द में लग जाएगी, ठीक है। अब ये मत सोच पूछिएगा कहाँ पे हमारी टीचिंग लगेगी, तो पाँच पाँच महीना पढ़ाई होती है, आखिरी महीना जो है टीचिंग लगती है, ठीक है। तो टीचिंग आप जाएंगे आसानी से आपको नंबर दे दिया जाता है, इसमें कोई समस्या नहीं होती है। और तीन सेमेस्टर में आपका जो टीचिंग लगेगा वो प्राइमरी में लगेगा, और आखिरी सेमेस्टर का जो टीचिंग होगा वो सिक्स टू एट लगेगा, ठीक है। तो ये रहा पूरा बीटीसी second semester का syllabus. और कुछ लोग बताएंगे बीटीसी के लिए कौन सी किताब मुझे लेनी चाहिए, तो देखिए आप पहले आप अपने विद्यालय में एडमिशन लीजिएगा, उसके बाद विद्यालय वाले आपको syllabus देंगे, यही syllabus आपका है, ठीक है। जब आप syllabus देंगे, आप आप तो हमारा आ, मतलब कि वो भी जानते हैं, ईमेल आईडी भी जानते हैं, हर एक चीज़ जानते हैं। देखिए आप हमसे क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो ईमेल आईडी भी जानते हैं, इंस्टाग्राम भी जानते हैं, आप वहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे आप क्वेश्चन पूछिएगा, आपका जो भी क्वेरी हो पूछ सकते हैं। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जब आपको syllabus मिल जाएगा तभी मैं जो है आपको किताबें बताऊंगा, क्योंकि मार्केट में ढेर सारे कचरे जाए उपलब्ध हैं, ठीक है। आप बीटीसी के नाम पे फला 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 किताबें तो उपलब्ध हैं, तो उसमें जो बेस्ट किताब होगी वही मैं बताऊं, क्यों आपका पैसा बर्बाद किया जाए, ठीक है। चलिए उसके बाद मैं आपको बताता हूं, दो वर्ष आप यहाँ पे छपा है दिल, दो वर्ष आप दिल से दीजिए, कुछ करना है तो। कुछ लोग कहेंगे कि हम जो है आ, मतलब कि दूसरी तैयारी कर रहे हैं तो क्या हमें कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं आप, अगर आप आपके अंदर सक्षम है, आप इस योग्य हैं तो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमारे हिसाब से जो हमारा एक परसेप्शन है आपके लिए, आप जो है कुछ भी कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे थे या कुछ भी करने वाले हैं आगे, जैसे कुछ बड़ा करने का कुछ लोगों का विचार होगा कि हम जो है यूपी पीसीएस की तैयारी करेंगे, आईएएस की तैयारी करेंगे, भगवान करे आप उस योग्य हों और हों। और कुछ लोग पहले जो है सीजीएल की तैयारी करते थे, जब उनका जो है नहीं सिलेक्शन हुआ, गलती से हो सकता है कि भगवान की नाराज़गी हो या खुद भी उतना अच्छी तरीके से मेहनत ना कर पाए हों और उनका चयन ना हुआ हो, तो लोग लगातार पूछते हैं कि भैया क्या करना चाहिए। तो मैं आपको बताऊंगा जिस तरीके से आपने पहले दो चार साल खपाया है और आगे जो है आपको मौका मिलेगा, क्योंकि यह जो दो साल वाला समय है जिस जिस दरमियान आप प्रशिक्षण करेंगे, तो मैं आपको बताऊंगा कि एक बार दो दो साल आप ईमानदारी से दे दीजिए, दिल से आपको यहाँ पे दे देना है, चाहे आप बीएड कर रहे हैं या डीएलएड कर रहे हैं, ठीक है। एक बार आप दो साल ईमानदारी से दे दीजिए, यकीन मानिएगा दो साल के बाद जो आपका समय आएगा बहुत ही आपके लिए सुखदायक होगा। ये बातें आपको दो साल के बाद समझ में आएगी। जो लोग हमारे साथ ईमानदारी से जुड़े होंगे, ये बातें आपको तभी समझ में आएगी जब आप कहीं सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो दो साल ईमानदारी आपको दिखानी है, सब कुछ छोड़ दीजिए, सब कुछ छोड़ दीजिए। मैं यही आपको बताऊंगा, दो ढाई दो ढाई साल आपको मेहनत करना है, मेहनत भी नहीं करना है यार। अब कुछ लोग S S C C G L वाले बच्चे होंगे, दस दस घंटे पढ़ाई करते हैं। कितने घंटे? दस घंटे, आठ घंटे, नौ घंटे। मैं उनसे कहता हूँ आप दस घंटे मत दीजिए, आप केवल और केवल चार घंटे देना है, चार घंटे, ठीक है। अगर आप चार घंटे देते हैं तो टीईटी की जो पहली बार आप परीक्षा में बैठेंगे तो 150 में से 130 नंबर पाएंगे, 150 में से 130 पाएंगे। केवल आपको क्या करना है, चार घंटा डेली कंटिन्यू आपको दे देना है। 2022 में आपकी टीईटी हो जाएगी, ठीक है। तो ये रहा सेकंड सेमेस्टर का सब्जेक्ट, और जितने भी आपकी क्वेरी हो आप पूछ सकते हैं हमसे। और आप लोगों का जो एडमिशन का प्रोसेस चल रहा है, आप लोग एडमिशन की प्रक्रिया में भाग लीजिए, जो भी आपकी क्वेरी हो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। लेकिन फर्स्ट सेमेस्टर का जो मैंने syllabus बताया उस syllabus को आप देख लीजिएगा, syllabus को जरूर देख लीजिएगा, तभी द्वितीय सेमेस्टर के syllabus को देखिएगा, ठीक है। इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं और आपके भविष्य की शुभकामनाओं के साथ यह वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।